Hi everyone, welcome back to my channel. देखिए, आज मैं आपको इस कार्डिगन में गला छोटा करना बताऊंगी। इसको बिना खोले हम इसका गला छोटा बनाएंगे, छोटा करके बनाएंगे। अभी कुछ टाइम पहले ही मैंने ये कार्डिगन बनाना सिखाई थी अपने चैनल पर। डबल एक्सेल साइज़ में मैंने इसको बनाया है और आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मेरी वीडियो को पसंद किया है, उसके लिए दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। और काफ़ी लोगों ने इस वीडियो को देखकर कार्डिगन बनाई भी है। बहुत आसान तरीके से मैंने इसको बनाना सिखाया हुआ है। अगर आपने अभी तक ये वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा। मेरी वीडियो के ऊपर आई बटन पर आप देख सकते हैं, वहाँ से क्लिक करके भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए फिर आज मैं आपको ये बनाना सिखाती हूँ, इसका गला हमें किस तरह से छोटा करना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर पाँच नंबर का क्रोशिया लिया है। थोड़ा सा छोटा क्रोशिया यूज़ करेंगे क्योंकि हमें गले को छोटा करना है। तो गले की फ्रंट साइड से फर्स्ट चेन के अंदर हम एक लूप, हम क्रोशिया एंटर करेंगे और इसके अंदर हम इस लूप को एंटर करेंगे इस तरह से, और इसको थोड़ा सा टाइट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम तीन चेन्स लेंगे। जैसे हम यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाते हैं उससे पहले हम स्टार्टिंग में तीन चेन्स लेंगे। फर्स्ट हमारा हाफ डबल क्रोशिया ये हो गया, इसके बाद दूसरा बनाएंगे, इसके बाद तीन, हर एक चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, चार, पाँच और ये छः। सबसे पहले हमें यहाँ पर छः हाफ डबल क्रोशिया बनाना है इस तरह से। अब इसके बाद हम इसमें देखिए फंदे घटाना स्टार्ट करेंगे। तो फंदों को घटाना किस तरह से है, इस तरह से देखिए हमने एक बार क्रोशिया एंटर किया और एक लूप लिया, उसी तरह से नेक्स्ट में क्रोशिया डालेंगे और एक और लूप बनाएंगे। अब ये हमारे पास तीन लूप हो गए। अब हम यहाँ पर दो का एक करेंगे, फिर इन दो का एक करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर फंदा घटाया है। अभी मैं आपको दोबारा बताऊंगी इसमें आगे। इससे पहले हमें छः हाफ डबल क्रोशिया बीच में गैप के लिए बनाने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए छः हाफ डबल क्रोशिया हमने दोबारा से इसमें बनाए। फिर आगे अब हम फिर से एक फंदा यहाँ पर घटाएंगे। तो ध्यान से देखिए किस तरह से हमें यहाँ पर फंदा घटाना है।
ये देखिए नेक्स्ट के अंदर से हमने एक लूप लिया, फिर उससे नेक्स्ट के अंदर से एक लूप लिया, ये तीन हो गए अब टोटल। अब यहाँ पर पहले दो का एक करेंगे, फिर इन दो का एक कर देंगे। तो इस तरह से हमारा यहाँ पर एक और फंदा हमने घटा दिया। हर छः हाफ डबल क्रोशिया बनाने के बाद हमें एक फंदा बीच में घटाना है। ये देखिए फिर से एक बना लिया, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब फिर से हम यहाँ पर फंदा घटाएंगे तो देखिए फिर से हम एक लूप लेंगे, सिंगल लूप लेना है, फिर उससे नेक्स्ट वाले स्पेस में डालेंगे क्रोशिया और एक लूप लेंगे और अब दो का एक और फिर दो का एक। तो इस तरह से हमें पूरी रो को बनाना है। हर छः हाफ डबल क्रोशिया के बाद हमें एक फंदा इस तरह से घटाते हुए जाना है। ये देखिए हमने इसको कंप्लीट कर लिया है लास्ट तक। अब इसको हम टर्न करेंगे। अभी हमें यहाँ पर एक राउंड और बनाना है, तो उसके लिए हम तीन चेन्स लेंगे और हर एक स्पेस के अंदर, हर एक चेन के अंदर हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तो इस तरह से हम पूरे राउंड को कवर करेंगे और इसमें हमें कहीं भी कोई भी फंदा नहीं घटाना है सेकंड राउंड में। ये इस तरह से बनाते हुए जाएंगे। इसी तरह हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। ये देखिए अब मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया है। तो दो राउंड हमारे टोटल कंप्लीट हुए हैं। फर्स्ट राउंड में हमने फंदों की घटाई की है और सेकंड राउंड को हमने बिल्कुल प्लेन बनाया है बिना कोई फंदा घटाए हुए। अब देखिए लास्ट में हमें क्या करना है, यहाँ पर हम एक चेन बनाएंगे, स्लिप स्टिच बनाना है अब हमें यहाँ पर। ये देखिए इसके लिए अगर आप चाहें तो थोड़ा मोटा क्रोशिया यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये इस तरह से ये चेन बनती हुई आएगी ऊपर। स्लिप स्टिच बनानी है अब हमें पूरे राउंड में।
ये इस तरह से बनाते हुए अब हम इस पूरे राउंड को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, इसको भी हमने लास्ट तक कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसको यहाँ पर नॉट लगाएंगे और इसको हम बंद कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से नॉट लगाते हुए अब हम इसको बंद कर देंगे और इसको अंदर की साइड करके किसी भी क्रोशिया हुक से हम इसको हाइड कर देंगे। तो ये देखिए, फाइनली हमने गला जो है इसका छोटा कर लिया है। अगर आपका गला और ज़्यादा बड़ा है और आप इसको और ज़्यादा छोटा करना चाहते हैं तो इस तरह से आप दो से तीन राउंड बनाकर दो राउंड में तो डिक्रीजिंग कीजिए और एक राउंड आप बिल्कुल प्लेन बनाइए तो आपका गला जो है छोटा हो जाएगा। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.